Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. जैसा कि हम पढ़ रहे हैं अपने long short answer type question, ठीक है। अब तक हमने 19 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। अगर आपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन नहीं देखे तो सबसे पहले आप लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखिए, उसके बाद अगर आप इनको देखते हैं तो ये आपको ईजिली समझ में आ जाएंगे, ठीक है। और बताना चाहूँगा, यदि हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी प्रकार के वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। और आपको हर जो लेटेस्ट न्यूज़ है या कोई भी अपडेट आता है उससे आप वो सभी आपको प्राप्त हो सके, ठीक है। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है आवर्त सारणी में एस ब्लॉक के तत्वों की स्थिति को उचित सिद्ध कीजिए। किसको? इनकी जो पोजीशन है इसको आपको उचित सिद्ध करना है, ऐसा कह रहा है। और उसके बाद कह रहा है कह रहा है इन तत्वों के सामान्य भौतिक तथा रासायनिक गुणों की व्याख्या कीजिए, ठीक है। मतलब इनके जो general chemical and physical properties है उनकी भी आपको क्या करना है, उसके बारे में भी आपको डिस्कस करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एस ब्लॉक के तत्वों की। आवर्त सारणी में जो आपके एस ब्लॉक एलिमेंट हैं उनके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एस ब्लॉक एलिमेंट आपको आवर्त सारणी में कहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो जब आप एस ब्लॉक आवर्त सारणी के सामने बैठे हो, आपके सामने एस ब्लॉक आवर्त सारणी रखी हो, तो जब आप इस तरह से देखते हैं तो आपके बाएं हाथ की तरफ, किधर, इस तरफ से जब आप देखोगे तो बाएं हाथ की तरफ जो पहला और दूसरा ग्रुप होता है आपका, पहला और दूसरा, इसको सेकंड और ये आपका है फर्स्ट, तो ये दोनों आपके क्या कहलाते हैं, ये दोनों आपके एस ब्लॉक के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? एस ब्लॉक के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, फर्स्ट ए और सेकंड ए। तो इसमें कुल मिला के आपके कितने एलिमेंट है, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, कितने आपके थर्टीन एलिमेंट है, ठीक है, किसमें, एस ब्लॉक में, ठीक। तो ये हो गई आपके एस ब्लॉक एलिमेंट। अब देखो, अब इसमें आपसे पूछ क्या रहा है, इनकी पोजीशन पूछ रहा है। कह रहे इस समूह के तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है आपका, एन एस वन अथवा एन एस टू, या तो एन एस वन होगा या एन एस टू होगा। अब ये जो पहले होते हैं फर्स्ट वर्ग के और जो सेकंड वर्ग के, ठीक है, फर्स्ट वर्ग के होते हैं इनका क्या होता है एन एस वन और इनका क्या होता है आपका एन एस टू। एन होती है कोई संख्या, ठीक है, जैसे फर्स्ट हो सकता है, सेकंड और थर्ड और फोर्थ, ये संख्या होती है। ऐसे इसमें ये संख्या होती है वन टू थ्री फोर, जैसे लिखते हैं ना वन एस टू एस, तो ये जो आगे वाली संख्या होती है ये एन दर्शाती है, ठीक है। आगे वाली संख्या क्या दर्शाती है आपकी एन। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, यहाँ पर आपका वन एस हो सकता है, टू एस हो सकता है, थ्री एस हो सकता है, ऐसे यहाँ पर आपका टू एस हो सकता है, थ्री एस हो सकता है, फोर एस हो सकता है, ठीक है, एन की जगह पे। तो क्या होगा, या तो एन एस वन होगा, एन एस वन आपका किसका होगा, फर्स्ट वाले का होगा, एन एस टू किसका होगा आपका, सेकंड वाले का होगा, ठीक है। तो इन्हीं में से होगा। चलिए देखते हैं।
अब देखो एन एस की बात करें, यहाँ से मैंने उठा लिया आपका सोडियम, क्या उठा लिया, सोडियम। परमाणु क्रमांक कितना होता है इसका, ग्यारह, तो वन एस टू और टू एस टू और टू पी इसका कितना हो जाएगा सिक्स और ये आ जाएगा थ्री एस वन, ठीक है। तो देखो क्या हो गया, ये ये हो गया आपका ये वाला, ठीक है, एन एस वन, जहाँ एन क्या है तीन और एस वन आपका दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इससे अंदर वाले कोष की अगर हम बात करें तो इसमें पूरे आठ इलेक्ट्रॉन है जो कि कैसी है, उत्कृष्ट गैसों के समान मतलब भरी हुई है, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमने सेकंड वाले वर्ग से उठा लिया एम जी, जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका परमाणु क्रमांक बारह होता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब आप देखोगे तो वन एस टू और टू एस टू और टू पी आपका सिक्स हो जाएगा और थ्री एस आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या मिल रहा है आपको, एन एस टू प्रकार का, क्या मिल रहा है, एन एस टू। इसका बाहर वाला सेल कैसा है, आठ इलेक्ट्रॉन है उसमें, और क्या है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अक्रिय गैसों के समान है, ठीक है, इसलिए क्या हो जाते हैं, मोर स्टेबल हो जाते हैं। कह रहा और इसके भीतर उत्कृष्ट गैस विन्यास क्या होता है, एन माइनस वन और S two P six, N minus one S two P six. अभी जो एन माइनस वन होता है इसका मतलब क्या होता है, जैसे मैं बता दूं, अभी हमने देखा था कि क्या आया था आपका टू पी सिक्स और थ्री एस टू आया था, ठीक है, एम जी वाले का। अब देखो ये एन माइनस वन की अगर हम बात करें, एन माइनस वन ये है आपका एस टू और पी सिक्स। अब देखो यहाँ पर अगर मैं एन मान लूँ ये आपकी, ठीक है, एन की जगह क्या मान लूँ, तीन माइनस एक, ठीक है, तीन माइनस एक, और ये हो जाएगा आपका एस टू और पी सिक्स। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, टू आ जाएगा, यानी कि टू एस टू होगा और टू पी क्या होगा आपका, सिक्स हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका एन माइनस वन और एस टू पी सिक्स, ठीक है, इस यानी कि अंदर वाली सेल, उससे पहले वाली लास्ट वाली क्या है तीन, इसमें से एक कम कर दो तो पहले वाली सेल बची ना, तो इसलिए एन देते हैं यहाँ पर, पता नहीं तीन हो चार हो पाँच हो, तो उसमें से एक कम करके अंदर वाली सेल हमें मिलेगी, वो कैसी होगी आपकी, पूरी तरह से भरी होगी, ठीक है। एस में दो होंगे और पी में कितने होंगे, सिक्स होंगे। ये होता है इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उत्कृष्ट गैसों के समान। यदि ये तत्व अपने बाह्यतम अथवा बाह्यतम एक अथवा दो इलेक्ट्रॉनों को त्याग दें तो उत्कृष्ट गैस विन्यास के कारण परिणामी आयाम अत्यंत स्थायी होंगे। अगर ये अपने बाहरी कोश का एक, इसमें कितने हैं बाहरी कोश में दो, और पहले वाले में हमने पढ़े थे सोडियम वाले में उसमें कितना था two S two, two P six आपका था और थ्री एस वन था। तो ये आपका एक इलेक्ट्रॉन त्याग दे, ये दो इलेक्ट्रॉन त्याग दे, ठीक है। तो वही लिखा है अपने बाह्यतम कोश से एक या दो इलेक्ट्रॉन त्याग दें तो उत्कृष्ट गैस विन्यास के कारण परिणामी आयन अत्यंत कैसे होंगे, स्थायी होंगे। अब इनके जो आयन बनेंगे, मान लो सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन त्याग दिया तो क्या बन जाएगा इसका, सोडियम का आयन बन जाएगा, ठीक है। और Mg ने अगर दो इलेक्ट्रॉन त्याग दिए तो क्या बन जाएगा, ये Mg आपका प्लस प्लस बन जाएगा। अब ये जो आयन बनेंगे ये कैसे होंगे, अत्यंत स्थायी होंगे, ठीक है, मोर स्टेबल होंगे।
और कह रहा है इन तत्वों की इस परिस्थिति के कारण इनमें इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति अत्यंत प्रबल होती है, इसलिए ये क्या करते हैं, इनमें जो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है तो ये इजीली अपने इलेक्ट्रॉनों को त्याग देते हैं, क्योंकि इनके बाहरी कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रबल प्रकृति के कारण एस ब्लॉक के तत्वों में कुछ विशिष्ट गुण पाए जाते हैं, इसी कारण इनके कुछ विशिष्ट गुण होते हैं जो आपको नीचे दे रखे हैं, ठीक है। तो इनके बारे में हम बात करेंगे। नंबर एक दे रखा है आपका, ठीक, तो नंबर वन आपका दे रखा है, कह रहा है एस ब्लॉक के समस्त तत्व कैसे हैं आपके, धातुएं हैं। क्या हैं, धातुएं, ठीक है। तो धातुओं की एक प्रकृति मतलब प्रवृत्ति होती है, जो भी कोई भी एलिमेंट होगा वो जितनी जल्दी से इलेक्ट्रॉन त्याग देगा और क्या बना लेगा, धनायन बना लेगा, ठीक है। तो धातुओं में धनायन बनाने की प्रवृत्ति होती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो पहले जो फर्स्ट एस ब्लॉक के एलिमेंट होंगे वो कैसे होंगे, सभी आपके क्या होंगे, धातु होंगे, ठीक है। दूसरा कह रहा है इस ब्लॉक के समस्त तत्व प्रबल अधिक धन विद्युतीय लक्षण के होते हैं। जब भी वो इलेक्ट्रॉन को त्याग देते हैं, ठीक है, तो क्या बना लेते हैं, धनायन बना लेते हैं, इसीलिए क्या कहते हैं इनको, प्रबल धन विद्युतीय लक्षण के होते हैं, ठीक है। ये आसानी से इलेक्ट्रॉनों को त्याग देते हैं। नेक्स्ट कह रहा है आयनन विभव का मान कम होने के कारण ये धातुएं अत्यंत क्रियाशील होती हैं। अब देखो आयनन विभव, अब इससे पहले हमने पढ़ा था आयनन विभव होता क्या है, बाहरी कोश से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी हमें एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है वही क्या कहलाता है आपका आयनन विभव या आयनन ऊर्जा कहलाती है, ठीक है। अब देखो बाहरी कोश में इसके एक इलेक्ट्रॉन था, हमने देखा था थ्री एस टू टू था एम जी वाले में और थ्री एस वन था आपका सोडियम वाले में। अब यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन निकालने, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकालने, ये इलेक्ट्रॉन बाहरी कोश से ईजिली निकल जाते हैं, ठीक है। तो ऊर्जा कैसी होगी, कम होगी, तो इसलिए ये क्या होते हैं, अत्यंत क्रियाशील होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन को आसानी से डोनेट कर देते हैं और ये क्रिया कर लेते हैं आसानी से, ठीक है। इसलिए हम कहते हैं ये कैसे होते हैं, हाईली रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। कह रहे हैं इनके परमाणुवीय आकार का मान पर्याप्त तो उच्च होता है, इनके आकार का मान जो होता है वो कैसा होता है, काफ़ी अधिक होता है। इन धातुओं का जो घनत्व होता है वो कैसा होता है, कम होता है, और इनका घनत्व कैसा होता है, कम होता है। इन्हें हल्की धातुओं के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। जब घनत्व कम होगा तो वो चीज़ हमारी कैसी होगी, हल्की होगी, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है बड़े आकार व कम आवेश घनत्व के कारण इनके इनके परमाणुओं के मध्य दुर्बल आकर्षण बल लगता है। इनका आकार कैसा है, बड़ा आकार, और आवेश कैसा होगा इनका, आवेश घनत्व के कारण कम आवेश घनत्व होगा। इसी कारण क्या होता है, इनके परमाणुओं के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है वो कैसा होता है, दुर्बल होता है, ठीक है, वीक होता है।
अतः ये धातुएं काफ़ी मुलायम होती हैं। कैसी होती हैं? काफ़ी मुलायम होती हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में आपका क्वेश्चन आता है कि मतलब ऐसी कौन से धातु हैं जिनको हम इजीली चाकू से काट सकते हैं, ठीक है। तो आपके जो भी होते हैं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये सभी आपके काट सकते हैं। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम ये काफ़ी मुलायम होते हैं, ठीक है, घनत्व कम होने के कारण। तो इनको आप आसानी से चाकू या तेज धार वाले औजार से आप इसको काट सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है बाह्यतम इलेक्ट्रॉन के मुक्त दोलन के कारण इन धातुओं की ताज़ा कटी हुई सतह कैसी होती है? काफ़ी चमकदार होती है, लेकिन अत्यंत सक्रिय होने के कारण वायुमंडल की गैसों के साथ में ये क्या कर लेते हैं? अभिक्रिया कर लेते हैं, ठीक है, क्रिया कर लेते हैं, जिससे इनकी सतह गंदी मटमैली हो जाती है। अब देखो इनके जो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कैसे होते हैं? फ्री रोटेशन, मतलब उनका दोलन कैसा होता है? मुक्त होता है। इसी कारण अगर इनको बीच से आप काटोगे तो इनकी सतह आपको एकदम चिकनी दिखाई देगी, ठीक है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होते हैं, बहुत जल्दी से अभिक्रिया कर लेते हैं, तो वायुमंडल में जो गैसें आपकी प्रेजेंट हैं उनसे ये इजीली अभिक्रिया कर लेते हैं, जिसके कारण इनकी जो सतह चिकनी दिखाई देती है वो कैसी हो जाएगी? अब गंदी या मटमैली हो जाती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट सेवन्थ, सो सो सॉरी, ये हाँ सेवन्थ कह रहा है कम आयनन ऊर्जा के कारण इनके बाह्यतम इलेक्ट्रॉन आसानी से उत्तेजित हो जाते हैं और क्या करते हैं, इस कारण ये तत्व ज्वाला परीक्षण देते हैं। कौन सा परीक्षण देते हैं? ज्वाला, यानी कि इनको जब आप जलाओगे तो इनसे आग निकलेगी, ठीक है, ये जल जाएंगे। किसके कारण? आयनन विभव इनका कैसा होता है? आयनन ऊर्जा या आयनन विभव बहुत कम होता है, इसके कारण बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाते हैं, उत्तेजित होता हो जाते हैं, ठीक है। इसी कारण ये क्या करते हैं? ज्वाला परीक्षण देते हैं। ये आपको याद रखना है, ज्वाला परीक्षण वाला। अच्छा, नेक्स्ट कह रहा है बाह्यतम इलेक्ट्रॉनों को आसानी से त्यागने की प्रवृत्ति के कारण इनके जो मानक अपचयन होते हैं, मानक अपचयन विभव का मान उच्च ऋणात्मक होता है। कैसा होगा? मानक अपचयन विभव का मान उच्च ऋणात्मक होगा, ठीक है। और ये प्रबल अपचायक की भांति क्या करते हैं? कार्य करते हैं। किस तरह कार्य करते हैं ये? प्रबल अपचायक की तरह। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर दो चीजें, जो आपका आयनन विभव का मान होगा वो कैसा होगा? उच्च ऋणात्मक, और ये किस तरह के काम करेंगे? प्रबल अपचायक की तरह व्यवहार करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है परमाणुओं के मध्य दुर्बल आकर्षण बल के कारण इनके गलनांक व क्वथनांक का मान कैसा होता है? काफी कम होता है, ठीक है। यानी कि इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो बहुत कम होगा, तो ये बहुत जल्दी ही क्या करेंगे? उबलने लगेंगे, यानी कि पिघलने लगेंगे, ठीक है। तो इनका जो है गलनांक और क्वथनांक का मान कैसा हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा। किसके कारण, इनके बीच में जो आकर्षण बल होता है वो कैसा होता है, बहुत ही कम होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है प्रबल ऋण विद्युतीय तत्वों के साथ ही प्रबल आयनिक यौगिक बनाते हैं। किसके साथ, भाई धातुएं हमारी सब धन विद्युतीय होती हैं। कैसी होती हैं, धन विद्युतीय होती है। जो अभी हमने देखा था फर्स्ट और सेकंड वाले, वो सभी धन विद्युतीय होती हैं। ये किसके साथ मिलके बनाते हैं, प्रबल ऋण विद्युतीय, ठीक है, प्रबल ऋण विद्युतीय यौगिकों परमाणु के साथ में मिलके ये क्या बनाते हैं, आयनिक यौगिक। कैसा होगा आपका, प्रबल आयनिक यौगिक बनाएंगे। जैसे अगर हम बात करें फर्स्ट की, तो फर्स्ट से आप एन को ले लो, ठीक है, ये कैसा हो जाएगा, धन विद्युतीय हो जाएगा जो कि धातु है। और प्रबल ऋण विद्युतीय अगर हम इसकी बात करें तो क्या हो जाएगा आपका, Cl हो जाएगा। तो ये दोनों मिलके क्या बना लेंगे आपका, NaCl बना लेंगे। क्या बना लेंगे, NaCl, जो कि कैसा होगा, प्रबल आयनिक यौगिक। कैसा होगा आपका, प्रबल आयनिक यौगिक बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है सक्रिय होने के कारण ये धातुएं ये धातुएं प्रकृति में मुक्त अवस्था में नहीं पाई जाती हैं। क्यों नहीं पाई जाती हैं, क्योंकि ये सक्रिय होती हैं, वायुमंडल में बहुत सारी गैसें प्रेजेंट हैं जिनमें किसी न किसी से ये क्या कर लेती हैं, अभिक्रिया कर लेती हैं आसानी से, ठीक है, इसलिए मुक्त अवस्था में नहीं पाई जाती। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है परमाणुओं की तुलना, परमाणु की तुलना इनके धनायनों का आकार, परमाणु की तुलना में मैं करो यहाँ पर, परमाणु की तुलना में इनके धनायनों का आकार काफ़ी कैसा हो जाता है, छोटा हो जाता है, क्योंकि आयन बनने में इनका बाह्यतम कोश, बाह्यतम कोश क्या हो जाता है, हट जाता है। क्या हो जाता है, हट जाता है। जब ये आयन बनाएगा, पहले देखो परमाणु की तुलना में इनके धनायनों का आकार काफ़ी छोटा हो जाता है। काफ़ी छोटा क्यों होगा, जब ये धनायन बनेगा, कब बनेगा, जब उसके बाहरी कोश से इलेक्ट्रॉन निकलेगा। जब बाहरी कोश से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो उसका वो कोश ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन निकल गया तो ये कोश खत्म हो गया, तो क्या हो जाएगा, इसका आकार कैसा हो जाएगा आपका, काफ़ी छोटा हो जाएगा, ठीक है। बाहरी कोश खत्म हो जाएगा, जो अंदर वाला सेल बचेगा केवल वही बचेगा, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है आयनों के स्थायी उत्कृष्ट गैस विन्यास के कारण इनके यौगिक कैसे होते हैं, रंगहीन। कैसे होते हैं, रंगहीन और प्रतिचुंबकीय। अब देखो ये रंगहीन और प्रतिचुंबकीय की अगर हम बात करें, आयनों के स्थायी उत्कृष्ट गैस विन्यास के कारण यौगिक कैसे होते हैं आपके, रंगहीन होते हैं और कैसे होते हैं, प्रतिचुंबकीय। कैसे होते हैं, प्रतिचुंबकीय। तो रंगहीन और प्रतिचुंबकीय आपके वो एटम्स और कंपाउंड शो करते हैं जिनके बाहरी कोश में कोई भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं पाया जाता है। या हम कह लें कि सभी इलेक्ट्रॉन आपके कैसे होंगे, सभी इलेक्ट्रॉन आपके पेयर होंगे। कैसे होंगे, पेयर्ड, ठीक है। कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, यानी कि इनके बाहरी कोश में कैसे होंगे, सभी पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, तभी ये कैसा होगा, रंगहीन होगा। और कैसा होगा आपका, प्रतिचुंबकीय होगा। अगर एक भी इलेक्ट्रॉन आपका अयुग्मित पाया जाता है तो वो कैसा होगा, रंगहीन होगा। और यहाँ पर उसकी चुंबकीय प्रकृति कैसी हो जाएगी, अनुचुंबकीय हो जाएगी। कैसी हो जाएगी, अनुचुंबकीय हो जाएगी, ठीक है।
वो भी किसके कारण, उत्कृष्ट गैस विन्यास के, यानी कि इसकी अंदर वाली जो सेल है वो कैसी होगी, पूरी तरह से भरी होगी, ठीक है। टू एस टू और टू पी सिक्स, यही तो था N minus one S two P six. इसके बाद अगर हम बात करें फोर्टीन की, कह रहा है इलेक्ट्रॉनीय, इलेक्ट्रॉनिक है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनीय लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। विन्यास के आधार पर ब्लॉक के दो वर्ग होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर एस ब्लॉक के दो वर्ग होते हैं, तो कौन कौन से, सबसे पहला क्या होगा आपका एन एस वन, विन्यास वाले वर्ग वन के तत्व जिन्हें क्षार धा क्षार धातुओं के नाम से जाना जाता है। अब जो पहला वर्ग है हमारा फर्स्ट ए वाला, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इनका क्या होता है एन एस वन, ठीक है। इन्हें हम किस नाम से जानते हैं, क्षार धातुओं के नाम से, किससे, क्षार धातुओं के नाम से जानते हैं, ठीक है। दूसरे वर्ग की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है एन एस टू, क्या होता है आपका सेकंड ए वालों का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो क्या हो जाएगा एन एस टू, यही तो पढ़ा था आपने, एन एस वन या एन एस टू होता है, ठीक है। तो फर्स्ट वाले का क्या होगा एन एस वन, सेकंड वालों का क्या होगा एन एस टू। तो एन एस टू विन्यास वाले वर्ग दो के तत्व जिन्हें क्षारीय मृदा धातु कहते हैं, क्या कहते हैं, क्षारीय मृदा धातु के नाम से जाना जाता है। तो ये आपको याद रखना है, जो फर्स्ट ग्रुप होता है आपका वो क्या होता है, उनको हम क्या कहते हैं क्षार धातु, और सेकंड ग्रुप वाले धातुओं को क्या कहते हैं क्षारीय मृदा धातु। तो ये आपको याद रखना है, क्षार धातु और क्षारीय मृदा धातु। फर्स्ट वाले क्या होते हैं हमारे क्षार धातु, क्या होते हैं हमारे क्षार, जिनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है एन एस वन, और सेकंड वाले आपके क्या होते हैं क्षारीय मृदा, कैसे होंगे आपके क्षारीय मृदा, जिनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका क्या होता है एन एस टू। तो ये आपको दो चीजें याद रखनी है, ठीक है। ये दोनों वर्ग आवर्त सारणी के चरम बाईं ओर, ठीक है। जब आप आवर्त सारणी को अपने सामने रखोगे या आप आवर्त सारणी के सामने इस तरह से खड़े हो जाओगे तो बिल्कुल कहाँ मिलेंगे आपको, बाएं हाथ की तरफ, किधर, आपके बाएं हाथ के बिल्कुल स्टार्टिंग में मिलेंगे, ठीक है। I hope कि आप सभी को समझ में आया होगा। साथ ही बताना चाहूँगा कि अगर आपको इसका पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसका इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से जाकर आप इसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और उसको अच्छे से अपना पढ़ सकते हैं, ठीक है। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ।